Salman Khan ने Katrina Kaif के पति Vicky Kaushal की खींची टांग। Tiger 3 एक्टर ने कही ये बात। बॉलीवुड स्टार Salman Khan और Katrina Kaif की फिल्म Tiger 3 को रिलीज हुए छह दिन हो चुके हैं। ये फिल्म लगातार अच्छी कमाई कर रही है। फिल्म Tiger 3 ने करीब 200 करोड़ रुपए की कमाई कर ली है। इस फिल्म के सक्सेस को लेकर स्टार्स काफी खुश है। बीते शुक्रवार को एक इवेंट रखा गया। इस इवेंट में Salman Khan, Katrina Kaif और इमरान हाशमी पहुंचे और फैंस से बात की और उनका शुक्रिया अदा किया। इस इवेंट के दौरान Salman Khan ने काफी मस्ती की। Salman Khan ने बातों ही बातों में Katrina Kaif के पति Vicky Kaushal की खिंचाई की। आइए जानते हैं आखिर Salman Khan ने ऐसा क्या कहा। entertainment न्यूज इंडस्ट्री के पॉपुलर स्टार Salman Khan टांग खिंचाई करने में काफी आगे है। Salman Khan की फिल्म Tiger 3 इन दिनों सिनेमा घरों में लगी है और लोगों को एंटरटेन कर रही है। फिल्म Tiger 3 के लिए एक इवेंट रखा गया और इस दौरान Salman Khan ने खूब मजे किए। इस इवेंट के दौरान Salman Khan ने Katrina Kaif के पति Vicky Kaushal को लेकर कमेंट किया। दरअसल एक फैन गुलदस्ता लेकर आया था और Salman Khan ने पूछा ये किसके लिए लेकर आए हो। इस पर फैन ने कहा कि आपके लिए लेकर आया हूँ। इस पर Salman Khan ने फैन से कहा मेरे लिए पागल हो गया है, गुलदस्ता एक लड़का लड़की के लिए लेकर आता है, मुझे ऐसा लगता है कि तू Katrina Kaif के लिए गुलदस्ता लेकर आया, एक बहुत लंबा चौड़ा है, बहुत मारेगा तेरे को। इस तरह से Salman Khan ने Vicky Kaushal पर कमेंट किया। Salman Khan, Katrina Kaif और इमरान हाशमी की फिल्म Tiger 3 का डायरेक्शन मनीष शर्मा ने किया है। फिल्म Tiger 3 में जहां Salman Khan और Katrina Kaif का रोमांस दिखाया गया है, वहीं Salman Khan और इमरान हाशमी के बीच टक्कर देखने को मिली है। फिल्म Tiger 3 में Salman Khan और Katrina Kaif ने पति पत्नी का रोल किया और इमरान हाशमी विलेन के रोल में नजर आ रहे हैं। तो इसी तरीके के और बॉलीवुड अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।